ये जो स्क्रीन पे आप पासबुक दे रहे हो ना, ये हर कस्टमर को पहली बार लेना बड़ा ही मुश्किल काम होता है। लेकिन वीडियो में मैं आपको कंप्लीट डिटेल के साथ बताने वाला हूँ कि आप SBI Bank की पासबुक पहली बार कैसे ले सकते हो जब आप अपना अकाउंट ओपन करते हो। तो देखो, जब भी आपने SBI Bank में अकाउंट ओपन किया होगा तो आपको पता है कि कोई भी अकाउंट ओपन होने के तीन से चार दिन बाद में आपको पासबुक के लिए बुलाया जाता है। आपको तुरंत पासबुक नहीं दी जाती। मैं जो शहर में ब्रांच है उनकी बात नहीं कर रहा, लेकिन जो हमारे ग्रामीण क्षेत्र में जितनी भी बैंकें होती है उनकी बात कर रहा हूँ, वहाँ पे आपको ऐसा ही होता है। वहाँ पे आपके अकाउंट खोलने के तीन से चार दिन बाद में आपको पासबुक मिल जाती है। लेकिन उसको लेने का प्रोसेस बिल्कुल सिंपल है। आपको स्क्रीन पे मैं एक फॉर्म दिखा रहा हूँ, उस फॉर्म को फिल करते वक्त आपको एक बात का ध्यान रखना है, उस आपको जिस सर्विस के लिए रिक्वेस्ट देनी है उस पर आपको टिक करना है। उसके अलावा आपको खाली छोड़ देना है, ऊपर अपना नाम और अकाउंट नंबर लिखना है। अपने डॉक्यूमेंट के तौर पे आप आधार कार्ड और पैन कार्ड लगवा सकते हो। ये डॉक्यूमेंट जमा करवाने के बाद में आपको बिल्कुल नई पासबुक मिल जाएगी। लेकिन ध्यान रखिए, जो आपको पहली पासबुक मिलती है वो बिल्कुल फ्री में मिलती है। इसके बाद में यदि आप डुप्लीकेट पासबुक जारी करवाते हो तो उसके लिए आपको एक सौ अट्ठारह रुपये देने पड़ेंगे। और ऐसी बैंकिंग रिलेटेड इन्फॉर्मेशन के लिए Banking Easy को सब्सक्राइब करें।